नगर निगम bhilai के वार्ड नौ कोहका में राम जानकी सरोवर की दुर्दशा स्वयं सरोवर बता रहा है, जहाँ एक ओर इस सरोवर को चारों तरफ से अतिक्रमण का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं दूसरी ओर इस सरोवर के चारों ओर बने घरों का गंदा पानी इसी सरोवर में बह रहा है।
नगर पालिक निगम bhilai के वार्ड नौ में स्थित है राम जानकी सरोवर। इसे पहले किसी और नाम से जाना जाता था, जो कि काफी आपत्तिजनक था। यह तालाब गर्मियों में पूरी तरह से सूख जाता है, जिसकी वजह से इस तालाब के चारों ओर बहुत ज्यादा अतिक्रमण हो चुका है और अतिक्रमण के साथ साथ देखरेख के अभाव में भी राम जानकी सरोवर अपने नाम के विपरीत नजर आता है। इस सरोवर पर जलकुंभियों ने इस कदर अपना असर दिखाया है कि यहाँ सरोवर होने का पता ही नहीं चलता और यह सरोवर एक हरे घास की मैदान की तरह नजर आता है। परंतु वार्ड पार्षद की पहल पर अब इस तालाब के सौंदर्यीकरण के लिए प्रस्ताव भेजा जा चुका है और आचार संहिता खत्म होने और चुनाव के बाद बहुत जल्द इसका कार्य प्रारंभ हो जाएगा।
नमस्कार, मैं आपको पहले बात बता दूँ, मेरे वार्ड में चार तालाब आते हैं। विगत 20 वर्षों से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के पार्षद रहे हैं और 20 वर्षों में किसी भी तालाब का सौंदर्यीकरण कभी नहीं हुआ। अभी शुरुआत हो चुकी है, भेलवा तालाब से एक करोड़ तीस लाख की लागत से वहाँ सौंदर्यीकरण जारी है। बहुत ही जल्दी जो बचे हुए तीन तालाब हैं, उन तीनों तालाबों का भी अब यानी यहाँ पर तो सौंदर्यीकरण की स्थिति नहीं है, यहाँ पर पचरी निर्माण का कार्य करना है, जिसको मैंने निगम को बैसठ लाख रुपए का बैसठ लाख रुपए का लेटर बैसठ लाख रुपए लेटर पेड में लगा दिया है कि ये यहाँ कार्य की ज़रूरत है करके। जिस दिन यहाँ तालाब सौंदर्यीकरण या पचरी का निर्माण होगा तो अतिक्रमण हटेगा। अतिक्रमण आपको ऐसा नहीं है कि अतिक्रमण अतिक्रमण एक आधी दो घर का है और किसी का अतिक्रमण नहीं है। बाकी जो है निम्न वर्ग के लोग हैं और जो है वो अपने ही ज़मीन पर बनाए हुए हैं। मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ से पहली बार मेरी वाइफ अभी पार्षद है, तो यहाँ इस तालाब के लिए विगत कई वर्षों से यह तालाब इसी कंडीशन में अभी मेरे पार्षद बनने के बाद दो वर्षों में इस क्षेत्र में काम हुआ है। इस क्षेत्र में जैसे कि आपने देखा होगा आगे मंदिर निर्माण है, यानी जगह जगह पर मंदिर बनता जा रहा है और पानी की समस्या को लेकर के यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या पानी की है। तो अभी आचार संहिता के तत्काल बाद मैं अपने पार्षद निधि से ही यहाँ पर बोर कराने का है मेरे।
वार्ड नौ कोहका के पार्षद पति का कहना है कि वार्ड में विकास हो रहा है, परंतु पूरे वार्ड भ्रमण के बाद विकास को ढूंढ पाना काफी मुश्किल भरा काम नजर आता है। देखना होगा कि क्या विधानसभा चुनाव के बाद इस राम जानकी सरोवर का जीर्णोद्धार हो पाता है या यह कार्य भी ठंडे बस्ते में चला जाता है। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.